तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ITI Trade Practical Exam का जो भायवा होता है उसमें किस टैप के questions आप से पूछे जाएंगे ठीक है तो बहुत जादा यहाँ पे student को confusion होता है कि भायवा जो होता है उससे बहुत जादा डर भी लगता है आप पूछा जाएगा नहीं पूछा जाएगा तो इसलिए इस confusion को दूर करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया ठीक है इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा आपका भायवा से related जो भी doubt है वो सारे यहाँ पे clear हो जाएगे तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे feeder trade के लिए उसके बाद electrician trade के लिए भी हम लोग यहाँ पे बात करेंगे ठीक है तो सबसे पहले देख लिजे समझ लिजेगा जैसे कि मैं यहाँ feeder के लिए आपको बता रहा हूँ उसी job से आपका जो यहाँ पे भायवा में question जो है उसी से related आपको पूछा जाएगा ठीक है यहाँ लोग बात करेंगे यहाँ पे सबसे पहला question जो था इसमें आपको देख सकते है list out the tool and equipment required to perform practical ठीक है तो नीचे जो यह आपका job जो यह आपको बनाना था इस job को बनाने के लिए prepare करने के लिए आपको जो भी tools का requirement था उसके बारे में आपसे पूछा जा सकता है आप बताईए किसी पांच टूल का नाम बताईए जो कि आपने दियेगे job को बनाने के लिए आपने use किया ठीक है तो आपको उसका नाम बताना पड़ेगा या फिर हो सकता है कि आपको वहाँ पे जो भी examiner है वो क्या करेंगे आपको जो भी आपका भाईबार ले रहे है वो sir आपसे जो आपको वहाँ पे tools दिखाएंगे जैसे कि आपको hammer दिखा दिये बोलेंगे बताओ इसका नाम क्या है ठीक है इस टील रूल दिखा देंगे जैनी के लिपर दिखा देंगे और आपको बोलेंगे इसका name बताने के लिए या फिर उसका किसी part का name पूछ सकते है ठीक है तो यहाँ पे क्या होगी आपका tools तो मैं यहाँ पे tools का आपको name दिखा देता हूँ जो कि इस job को prepare करने के लिए जो भी tools का यहाँ पे use किया गया एक बार आप लोग इसको देख लें अच्छी तरह से और याद कर लें ठीक है वैसे आपको याद हो ही गया होगा लेकिन फिर भी जिनको याद नहीं है वो लोग जो इसमें से कुछ tools का name जो याद कर लिजेगा ठीक है जैसे कि इस job को बनाने के लिए हम लोगों ने steel rule यूज किया उसके बाद आपको देख सकते हैं hand wise हो गया steel rule हो गया ठीक है उसके बाद bench wise हो गया surface plate ता आपका marking block हो गया center punch हो गया center punch जो dot punch यह सारे चीज में से आपको जो name देवा एक बार याद कर लेना ball pin hammer हो गया try square यूज किया आपने flat file यूज किया ठीक है तो यह सारे जो आपके caliper आपने यूज किया जैनी caliper ठीक है तो इस सारे चीज को आपको देख लेना एक बार ठीक है तो यह हो गया tools तो आपको यहाँ पे tools का name पूछा जा सकता है किसी 5 tools का बोल देगा 10 tools का name बताए ठीक है तो tools का name पूछा जा सकता है अपसे ठीक है और उसको साथी साथ आपको tools को दीखा के आपको पहचानने के लिए भी बोला जा सकता है तो यह तो हो गया इस तरह के questions जो पहला आपको पूछा जा सकता है दूसरा question आपको यह पूछा जा सकता है कि यह जो आपका आपन वाले student का ये वाला job आया हुआ है तो उनको इस job बनाने के लिए कौन सा material का जो है उनको requirement था तो ये उनको लिखना पड़ेगा ठीक है तो material देख लेना है आपको क्या-क्या इसमें पदार्त raw material का यूज हुआ है ठीक है तो ये पुछा जा सकता है आपको और तीसरा question जो आप से यहाँ पर आएगा तो बोला जाएगा इस job को आपने prepare जो किया है ठीक है तो आपने कौन-कौन सा इसमें process जो यूज किया operation कौन-कौन सा operation आपने किया sequence wise बताईए तो आपको यहाँ पर operation जो वो बताना पड़ेगा जैसे कि किसी भी workshop में किसी भी job को हम लोग prepare करते हैं तो क्या करते हैं सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं operation जो मैंने यहाँ पर दिया हुआ है इसको आपको एक बार अच्छी तरह से सारे operations को sequence wise देख लेना तो सबसे पहले marking किया जाता है उसके बाद आपका exoing करते हैं उसको काटते हैं ठीक है उसके बाद आपका filing करते हैं यहाँ पर fitting लिखा गया है पर यह filing होगा ठीक है उसके बाद यहाँ पर choking होगा उसके बाद next यहीं बात करें हम लोग तो यहाँ पर आपको marking होगा उसके बाद फिर chalk करने के बाद आपको marking करना रहेगा उसको फिर यहाँ पर punching करते हैं उसको dot punch से punching किया जाता है फिर drilling यदि आवसकता होगा तो drilling भी किया जाएगा उसके बाद आपका fitting होगा last में आपका finishing किया जाएगा ठीक है तो यह सारे process हैं आप लोग देख सकते हैं ये सारे आपको operation पुछा जा सकता है या फिर इस में से किसी एक operation के बारे में बोल दिया जाएगा कि बताइए आप जो है चौकिंग क्या है तो जानते हैं चौकिंग क्या है चौकिंग जो होता आपका filing करने के बाद उसको जो है उसके उपर जो है चौक जो है लेप लगाया जाता है ठीक है अच्छे से marking करने के लिए तो ये सारे में से किसी भी एक process आपको punching हो गया punching क्यों करते हैं पुछा जा सकता है आपको punching क्यों करते हैं जब हम लोग मार्किंग कर लेते हैं, चौकिंग उसके उपर लगा के मार्किंग कर लेते हैं, तो उसको बाद में आपका मिट ना जाए, ठीक है, क्योंकि चौक क्या होता आपका, जब आप लोग उसको फिर से आप लोग उसको जो है, हेक्सोइंग किजिएगा, तो उस समय ज है और इस से बाहर कुछ भी question आपसे नहीं पूछा जाएगा आपका जो भी job आया है वही job जो आपने बनाया है workshop में वही job से आपका question रहेगा टूल से related question पूछे जाएगे और आप से यहां पर sequence of operation पूछा जाएगा आपने बताइए कि आपने इस job को बनाने कौन-कौन सा ब्रॉफर्श नियुं सा पहें क्या है सकता है क्या यह वर्टिंग पुछा जा सकता है क्या क्या है है और इस एक ह dö Dow सकते हैं सबसे पहले आप ने क्या कि वाया को दिये डैमेंसान के इसा आप से कट लिया उसके बाद उसका जो सर्फेस को फिनिस को सर्फेस को जो स्मूथ बनाने के लिए आपने फाइलिंग किया ठीक है एक सोइंग किया उसके बाद चॉकिंग किया यह सारे चीज़ आपको बताना रहेगा एक बार जो इसको आप लोग देख लिजेगा अच्छे सी प्रोसेस जो आपने बर्ती ठीक है तो यह बहीर राथ देख लिजए अक बाद देखे गर साबधानिया चीक बहुत किया करना रहेगा बहुता है बहुत क्या material यूज किया ठीक है क्या उसका specification था material का यही सारा चीज आपको पूछा जाएगा जैसे कि आपका AC circuit diagram था AC circuit diagram बनाने के लिए आपने क्या चीज का यहाँ पर जो कौन-कौन सा tools का use हुआ आपका instrument वगेरा का नाम आपको पूछा जा सकता है ठीक है और यदि बात करें तो आपका material कौन-कौन सा material यूज जुआ और उसका specification क्या था यही सब चीज आपसे पूछा जाएगा ठीक है उसी तरह twin slide था आपका तो twin slide से related questions आपसे पूछे जाएंगे ठीक है उसमें क्या-क्या उसको बनाने के लिए आपने यूज क्या parallel combination क्या होता है series combination क्या होता है उसके बाद जो third question था आपका practical का electrician practical का वह था आपका भी आई कर्व से ठीक है ना भी आई कर्व मिन्स voltage और current के बीच का जो relations हो करने के लिए आपको बोला जा रहा था जब आपका resistant constant रहता और या फिर resistant क्या करता भैरी करता उसके बीच का आपको हो सकता एक बोल दिया जाए ग्राब बनाने लेकिन वह चीज जो है नहीं उतना deep नहीं पूछा जाता आपसे simple tools के बारे में पूछा जाएगा ठीक है और उसका specification हो सकता है एक दो पूछ ले तो पूछ ले बस tools के बारे में मैं आपको focus करना tools के उपर उससे ही आपका सारा question जो भायबा में पूछा जाएगा तो ये था आपका ITI trade practical भायबा से related यदि I hope आपका सारा doubts जो भी है आपके मन में वो सारा clear हो गया होगा यदि इसके अलाबे भी कोई doubts है तो आप लोग जो है वीडियो के नीचे comment box में जाके comment कर सकते हैं ठीक है तो मैं उसको जरूर वहाँ पर reply करूंगा तो वीडियो देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद है